Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम बहुत इजी तरीके से कपड़े की ये डोरी बनाएंगे और इस वीडियो को देखने के बाद डोरी बनाने से जुड़े आपके सारे कन्फ्यूजन्स दूर हो जाएंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो डोरी बनाने के लिए हम सबसे पहले फैब्रिक का एक स्क्वायर पीस लेंगे और इसे बीच में से डायगनली फोल्ड करेंगे इस तरह से। और अब हम इसमें से बाईस स्ट्रिप यानी उरेब पट्टियाँ कट करेंगे। डोरी बनाने के लिए उरेब पट्टी इसलिए कट की जाती है क्योंकि इस तरह से कट किए हुए कपड़े में मैक्सिमम स्ट्रेच होता है, जो कि डोरी बनाने के लिए आइडियल है। अब यहाँ पर मैंने दो पट्टियाँ कट कर ली हैं और लंबी डोरी बनाने के लिए हम इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे। तो एक पट्टी को हम दूसरी पट्टी के साथ इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल बारीक बखिए से हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है और बहुत ज़्यादा मार्जिन हमें यहाँ पर नहीं छोड़ना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा छोड़ के ही हमें सिलाई लगानी है। इस तरीके से दोनों पट्टियों को जोड़कर सिलाई लगाने पर इस पट्टी का स्ट्रेच भी बरकरार रहता है और आप जितनी मर्ज़ी चाहे उतनी लंबी डोरी बना सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने जोड़कर एक लंबी पट्टी तैयार कर दी है। अब इसे हम बीच में से फोल्ड करेंगे इस तरह से और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। डोरी आपको जितनी भी बारीक या मोटी चाहिए आप उसके हिसाब से सिलाई लगा सकते हैं। मैं अलग कलर के धागे से आपको सिलाई लगाकर दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से ये स्टेप समझ आ जाए। ये देखिए, मैंने इतनी दूरी पर सिलाई लगाई है। आप चाहें तो इससे बारीक डोरी भी बना सकते हैं। एक और सिलाई अब हम यहाँ पर लगाएंगे ताकि जब हम डोरी को पलटें तो ये धागा टूटे नहीं। ये देखिए, सिलाई मैंने यहाँ पर अच्छे से लगा दी है। अब हम इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे। तकरीबन आधा इंच कपड़ा छोड़कर मैं बाकी सारा कपड़ा कट कर रही हूँ इस तरह से। सिलाई हमने अच्छे से लगा दी है। अब हम इस डोरी को पलटेंगे। डोरी पलटने के लिए आप कोई भी बड़ी सुई ले लीजिए और मोटा धागा इसमें डाल लीजिए। अगर मोटा धागा आपके पास नहीं है तो आप धागे के चार स्ट्रैंड्स डाल सकते हैं और उसके पीछे मैंने ये नॉट लगा दी है। अब ध्यान से देखिएगा हमें किस तरीके से यहाँ पर बांधना है धागे को। बिल्कुल बीच में हमें इस तरह से दो चार बार टांका लगाना है ताकि ये धागा डोरी के साथ अच्छे से स्टिच हो जाए इस तरीके से।
अब हम सुई के पिछले हिस्से को डोरी के अंदर इस तरीके से डालेंगे, इस तरह से। आप चाहें तो नॉर्मल सुई का इस्तेमाल करके भी डोरी बना सकते हैं, लेकिन बड़ी वाली सुई से ये डोरी बहुत अच्छे से पलटी जाती है और इजी भी रहती है बनानी। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने सुई इसके आर पार कर दी है। और अब हम इस सारी की सारी डोरी को इकट्ठा कर देंगे इस तरह से। अब हम धागे को अच्छे से खींच लेंगे इस तरह से और उंगलियों पर इसको लपेट लेंगे। अब हम इसके ऊपर वाले भाग से डोरी को पलटना शुरू करेंगे। ये देखिए, जहाँ पर हमने नॉट लगाई थी उस एरिया को हमें अंदर की तरफ पुश करना है। ये वाला पार्ट सबसे इम्पॉर्टेंट है, तो इसे ध्यान से देखिएगा। अगर एक बार ये डोरी यहाँ से पलटनी शुरू हो गई तो इसको पलट के सीधा करना बहुत ईजी हो जाएगा। तो ये देखिए, धागे को हम इस तरह से खींचते जाएंगे और कपड़े को हम ऊपर की तरफ खींच लेंगे। और आप देख सकते हैं कि ये नॉट इसके अंदर चली गई है। एक बार ये अंदर चली जाएगी तो इसको पलटना बहुत इजी हो जाएगा। और अब ध्यान से देखिएगा, मैं धागे को बाहर की तरफ खींचती जा रही हूँ और कपड़े को मैं ऊपर की तरफ पुल करती जा रही हूँ। ये देखिए, हमें इसी तरह से धागे को बाहर की तरफ खींचते जाना है और कपड़े को ऊपर की तरफ पुल करते जाना है इस तरीके से। और डोरी हमारी पलटनी शुरू हो गई है। अब हम इसको खींच के डोरी बाहर की तरफ निकाल लेंगे। ये देखिए, हमारी डोरी बाहर की तरफ आनी शुरू हो गई है। अब इसी तरह से हम सारे के सारे कपड़े को खींच खींच के अंदर की तरफ पुश करना शुरू करेंगे और पीछे से हम डोरी को खींचते जाएंगे और बहुत इजीली हमारी ये डोरी बनकर तैयार हो जाएगी। आप देख ही सकते हैं कि कितनी स्मूथली ये डोरी पलटी जा रही है अभी। अगर आप फर्स्ट टाइम डोरी बना रहे हैं तो पहली डोरी थोड़ी सी मोटी बना लीजिए ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि डोरी किस तरीके से बनाई जाती है, और धीरे धीरे फिर आप बारीक डोरी भी बनानी शुरू कर सकते हैं।
इस तरह से। ये देखिए कितनी इजीली हमारी ये डोरी सीधी हो रही है। तो ये देखिए डोरी हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें। साथ ही आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.